वृश्चिक राशि वाले दोस्तों, नवंबर माह खासकर वृश्चिक वालों के लिए आनंद और प्रसन्नता का भाव लेकर आएगा। जैसे जैसे माह व्यतीत होता जाएगा, परिस्थितियां अत्यधिक अनुकूल होती जाएंगी। ग्रह गोचर के अनुसार अन्न, धन और फन की कोई कमी नहीं रहेगी। खूब मौज मस्ती करेंगे। पिछले समय से पेश आ रही परेशानियों से काफी हद तक छुटकारा मिल जाएगा। वृश्चिक राशि वाले हर किसी को इसका लाभ मिलेगा। आप विद्यार्थी हैं, प्रेमी हैं, शादीशुदा हैं, नौकरी पेशा, कार्य, व्यापार या व्यवसाय से जुड़े हैं, हर किसी को ग्रहों की शुभता का लाभ मिलेगा। खोया हुआ आत्मविश्वास और मान सम्मान पुनः प्राप्त होगा। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshit astro master में। मेरे वृश्चिक राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों, मैं घुमा फिरा कर कोई आलतू फालतू बात नहीं करूंगा। गोचर कुंडली को मद्देनजर रखते हुए सीधी, स्पष्ट और सटीक बात करने में अधिक विश्वास रखता हूं। एक नजर डाले वृश्चिक राशि की शुरुआती गोचर कुंडली पर तो पिछले समय से ब्रह्मांड के महत्वपूर्ण ग्रह आपकी राशि के बाधक स्थान पर संचार कर रहे हैं। दोस्तों, इसलिए कार्यों में विघ्न और बाधा जैसी स्थिति पैदा हो रखी है, परंतु जैसे जैसे माह व्यतीत होता जाएगा, ग्रहों की स्थिति में भी परिवर्तन आता जाएगा। ग्रहों का बाधक स्थान से मुक्त होना काफी महत्वपूर्ण रहेगा। विघ्न, बाधा और विपत्तियों का नाश होगा। शुरुआत करते हैं स्वास्थ्य से। दोस्तों, आपकी राशि पर गुरु की दृष्टि पड़ रही है। स्वास्थ्य के संबंध में गुरु की यह दृष्टि सकारात्मक है, परंतु तेरह नवंबर तक राशि स्वामी मंगल ने सब गुड़ गोबर कर रखा है। तेरह नवंबर तक मंगल का अष्टम भाव बाधक स्थान पर संचार स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है, इसलिए खासकर तेरह नवंबर तक स्वास्थ्य के प्रति जागरूक बने रहें। स्वास्थ्य की अनदेखी ना करें, जोश जोश में होश भी बनाए रखें। तेरह नवंबर को मंगल के राशि परिवर्तन से स्वास्थ्य सुख में वृद्धि होगी, जोश और ऊर्जा शक्ति युक्त दिखाई देंगे। दोस्तों, बात करें शिक्षा के संबंध में तो पिछले समय से शनि की पंचम भाव पर वक्र दृष्टि पड़ रही थी, जो कि शिक्षा के संबंध में शुभ नहीं थी, परंतु अब नवंबर माह से उस दृष्टि से राहत मिल चुकी है। अब विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा कार्य करेंगे। इसके अलावा चौबीस नवंबर को गुरु भी मार्गी हो जाएगा, इसलिए नवंबर माह विद्यार्थियों के लिए काफी सकारात्मक रहेगा। दोस्तों, बात करें प्रेम संबंधों की तो लंबे समय से आपकी राशि का प्रेम प्यार भाव भी शनि की वक्र दृष्टि से ग्रस्त था, इसलिए प्रेम प्यार भाव पर गोचरस्थ गुरु का भी कोई खास शुभ फल देखने को नहीं मिल रहा था। प्रेमी जनों में परस्पर संदेहास्पद स्थितियां पैदा हो रही थी, परंतु अब नवंबर माह से प्रेम संबंधों में सकारात्मक मोड़ आएगा। प्रेमी जनों में परस्पर पैदा पुराने गिले शिकवे और मन मुटाव दूर होंगे। प्रेम संबंधों में स्नेह एवं मधुरता के भाव में वृद्धि होगी। पहले से अधिक लगाव देखने को मिलेगा। अब प्रेमी एक दूसरे की भावनाओं तथा विचारों का आदर करेंगे। 11 नवंबर को प्रेम प्यार और रोमांस कारक शुक्र भी राशि परिवर्तन कर आपकी राशि में प्रवेश कर जाएगा। प्रेम संबंधों में शुक्र की शुभता का भी लाभ मिलेगा। प्रेमी जनों में परस्पर पहले से अधिक आकर्षण बढ़ेगा। प्रेम संबंधों को विवाह सूत्र में बांधने के इच्छुक प्रेमियों को भी शुक्र के राशि परिवर्तन का लाभ मिलेगा। बात एक कदम और आगे बढ़ेगी। कुल मिलाकर नवंबर माह प्यार करने वालों के लिए काफी सकारात्मक रहेगा। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो 13 नवंबर से दाम्पत्य भाव पर मंगल वक्री अवस्था में संचार करेगा। दोस्तों, इसलिए खासकर 13 नवंबर के बाद क्रोध, वाणी और व्यवहार पर खास ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। क्रोध की अधिकता का दाम्पत्य जीवन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। दाम्पत्य सुख प्रभावित हो सकता है। इसलिए 13 नवंबर के बाद दाम्पत्य जीवन में छोटी-छोटी बातों को तूल ना ही दे तो अच्छा होगा। जीवन साथी के साथ संबंधों में स्नेह एवं मधुरता में किसी भी प्रकार की कोई कमी ना करें। दाम्पत्य जीवन के प्रति ईमानदार और निष्ठावान बने रहें। दोस्तों, अब नजर डालते हैं ग्रहों के राशि परिवर्तन पर और साथ-साथ में बात करेंगे भाग्य, धन, करियर, संतान, निवेश, विदेश और शत्रुओं के संबंध में। नवंबर माह में सबसे पहले शुक्र का राशि परिवर्तन है। 11 नवंबर तक शुक्र द्वादश भाव पर संचार करेगा, इसलिए 11 नवंबर तक घूमने फिरने, मौज मस्ती करने और शौक पूर्ति के कार्यों पर कुछ व्यय कर सकते हैं। लग्जरी गैजेट्स, वाहन और पत्नी के संबंध में भी व्यय के योग बनेंगे। 11 नवंबर को शुक्र राशि परिवर्तन कर प्रथम भाव अर्थात आपकी राशि में प्रवेश कर जाएगा। शुक्र की यह स्थिति अत्यधिक उत्तम रहेगी। सौंदर्यकारक शुक्र का राशि पर संचार आपके सौंदर्य और व्यक्तित्व में निखार पैदा करेगा। विचारों में शुद्धता के साथ सोच सकारात्मक बनेगी। दोस्तों, शुक्र की प्रथम भाव से अपने भाव सप्तम भाव पर दृष्टि व्यापारी दोस्तों के लिए भी शुभ रहेगी। स्त्रियों से संबंधित वस्तुओं का कार्य व्यापार करने वाले व्यापारी दोस्तों को विशेष लाभ मिलेगा। 13 नवंबर को दो ग्रहों का राशि परिवर्तन है। दो ग्रह बाधक स्थान से मुक्त हो जाएंगे।
एक राशि स्वामी मंगल तो दूसरा बुद्धि कारक बुध, दोनों का राशि परिवर्तन भी काफी अनुकूल रहेगा। तेरह नवंबर तक मंगल अष्टम भाव पर संचार करेगा। अष्टम भाव एक बाधक स्थान है। इस भाव पर मंगल नकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है, इसलिए खासकर तेरह नवंबर तक बुद्धि विवेक से सोच विचार कर धैर्य और संयम पूर्वक कार्य करें। वाहन तेज गति से ना चलाएं। व्यर्थ के लड़ाई झगड़े और वाद विवाद में अपना पांव ना फंसाएं, दूरी बनाकर रखें तो बेहतर रहेगा। खासकर तेरह नवंबर तक हनुमान जी की उपासना करने से मंगल की नकारात्मक ऊर्जा में काफी हद तक कमी आ जाएगी। तेरह नवंबर को मंगल राशि परिवर्तन कर वक्री अवस्था के कारणवश एक भाव पीछे सप्तम भाव में प्रवेश कर जाएगा। सप्तम भाव से मंगल की आपकी राशि पर दृष्टि पड़ेगी। यह दृष्टि जोश, उत्साह, उमंग और ऊर्जा शक्ति का भाव पैदा करेगी। दोस्तों, ऊर्जा की अधिकता का कार्य व्यापार में तो लाभ मिलेगा, लेकिन दाम्पत्य जीवन में समझदारी से काम ले। तेरह नवंबर तक बुध भी द्वादश भाव पर संचार करेगा। बुध की यह स्थिति विदेश से जुड़े दोस्तों के लिए लाभप्रद रहेगी। विदेशी स्रोतों से लाभ के अवसर पैदा होंगे। तेरह नवंबर को बुध भी राशि परिवर्तन कर आपकी राशि में प्रवेश कर जाएगा। अब दो शुभ और मित्र ग्रहों शुक्र एवं बुध का राशि पर संचार काफी उत्तम रहेगा। मित्रों के माध्यम से लाभ के अवसर पैदा होंगे। व्यापार कारक बुध का राशि पर संचार व्यापारी दोस्तों के लिए भी लाभप्रद रहेगा। ठंडे तथा मंदे पड़ चुके व्यापार में तेजी आएगी। सोलह नवंबर को आपकी राशि पर बहुत बड़ा महत्वपूर्ण बदलाव देखने को मिलेगा। इस परिवर्तन से कार्य क्षेत्र में पेश आ रही परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, क्योंकि सोलह नवंबर को सूर्य का राशि परिवर्तन है। सोलह नवंबर तक सूर्य द्वादश भाव बाधक स्थान में नीच राशि और शत्रु ग्रहों के प्रभाव क्षेत्र में रहेगा। इसलिए खासकर सोलह नवंबर तक सूर्य की स्थिति काफी कमजोर रहेगी। मान सम्मान कारक सूर्य के सहयोग में कमी आपके मान सम्मान में कमी कर सकती है। दोस्तों, कार्य क्षेत्र में विरोधी आपकी टांग खींचने और मान सम्मान में कमी करने के पुरजोर प्रयत्न करेंगे। आपके विरुद्ध षड्यंत्र रचे जा सकते हैं। सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा हुआ कोई कार्य करना है तो सोलह नवंबर के बाद करना अधिक बेहतर रहेगा। सोलह नवंबर के बाद सरकार और पिता के सुख एवं सहयोग में वृद्धि होगी, क्योंकि सोलह नवंबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर प्रथम भाव और गुरु की दृष्टि में आ जाएगा। अब सूर्य के बल में वृद्धि होगी, खोया हुआ मान सम्मान पुनः प्राप्त होगा। कार्य क्षेत्र में सहकर्मियों और उच्च अधिकारी वर्ग के साथ पुराने गिले शिकवे दूर होंगे। इस समय सूर्य और मंगल का दृष्टि संबंध भी बनेगा, इसलिए आपके स्वभाव में क्रोध के भाव की अधिकता रहेगी।
24 नवंबर को आपकी राशि के पंचम भाव पर गोचरस्थ गुरु भी मार्गी हो जाएगा। परिस्थितियां और अधिक अनुकूल हो जाएंगी। संतान सुख में वृद्धि होगी। संतान क्षेत्र से पेश आ रही परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। निवेश कार्यों से जुड़े दोस्तों के लिए भी यह समय उत्तम रहेगा। निवेश कार्यों से लाभ के अवसर पैदा होंगे। राहु का छठे भाव पर गोचर शत्रुओं को नियंत्रित कर रहा है। शत्रु आपके नियंत्रण में रहेंगे। मास के अंत में महत्वपूर्ण ग्रह गोचरीय स्थिति के साथ आप दिसंबर माह में प्रवेश करेंगे। आगे की चर्चा हम दिसंबर माह के राशिफल में करेंगे। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।